दोस्तों, ये कहानी है दुनिया के सबसे महंगे कार ब्रांड Rolls Royce के बारे में, जिसके बारे में सोचकर वो आज भी उसके जख्म हरे हो जाते होंगे। दोस्तों, भारत के इतिहास में एक ऐसे राजा थे जिन्होंने इस महंगे कार ब्रांड से अपने अपमान का बदला लेने के लिए इससे झाड़ू लगवाई और इससे कूड़ा भी उठवाया। इस स्टोरी के बारे में जानकर हर सच्चे भारतीय का जो सर है वो गर्व से ऊंचा हो जाएगा। उसको पता चल जाएगा कि भारतीय कितने स्वाभिमानी थे और अपने अपमान का बदला लेने के लिए वो किस हद तक काम कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस कहानी की शुरुआत उस समय से होती है जब भारत को सोने की चिड़िया कहा जाता था। पूरी दुनिया में भारत के राजाओं की लग्जरी लाइफ के चर्चे थे। भारत के पास में इतना पैसा था, इतना पैसा था कि आप देख सकते हैं, वो उनकी लग्जरी लाइफ आप देख सकते हैं। उनके पूरे महल खजानों से भरे हुए होते थे। हर समय वो नौकर चाकर से घिरे हुए होते थे। इतना सोना वो धारण करते थे कि पूरी दुनिया इस चीज़ को जानती थी कि भारत के राजाओं से ज़्यादा पैसा पूरी दुनिया में कहीं भी नहीं है। उन्हीं राजाओं में से एक राजस्थान के अलवर के राजा थे, राजा जयसिंह। तो राजा जयसिंह जो है वो महल में बहुत ही राजसी वेश में रहते थे। बहुत उनको शौक थे सोना चांदी पहनने का, लग्जरी लाइफ जीने का। हर समय उनके पास में नौकर चाकर हर समय मौजूद रहते थे। तो एक समय था जब वो अपना समय लंदन में व्यतीत कर रहे थे। तो उस समय जब वो लंदन में व्यतीत कर रहे थे अपना समय, तो वो अपनी राजसी वेशभूषा में नहीं रहते थे, बिल्कुल सादा कपड़ों में वो लंदन के शहर में भ्रमण किया करते थे। तो भले ही उनकी वेशभूषा बिल्कुल सादा हो, भले ही उनके साथ में नौकर चाकर ना हो, लेकिन उनकी सोच और उनकी पसंद हमेशा से ही एक राजा वाली रही थी। तो चूंकि वो राजा थे तो उनको महंगी लग्जरी कारों का बड़ा शौक था। तो लंदन में जब इस समय एक रो-, रोड पर जा रहे थे, अचानक से उन्होंने Rolls Royce कंपनी का एक शोरूम देखा। जब वो शोरूम के अंदर पहुंचे तो उन्हें एक कार बहुत ज़्यादा पसंद आ गई। उस शोरूम में खड़ी सबसे महंगी कार जब उनको पसंद आई तो वहीं पर खड़े हुए एक अंग्रेज सेल्समैन ने जब उनको देखा तो उसने गंदे शब्दों का इस्तेमाल किया। उसने सोचा कि ये गरीब हिंदुस्तानी है और उन्होंने उस सेल्समैन ने राजा को उस कार का प्राइस बताने से मना कर दिया और उनका बहुत अपमान किया। उनसे ये तक कह दिया, get out from my showroom. इस शब्द का जब उसने इस्तेमाल किया तो चूंकि वो राजा थे, उन्होंने तत्काल प्रभाव से इसका जवाब नहीं दिया। राजा होने के साथ साथ, पैसे वाला होने के साथ साथ वो बहुत बुद्धिमान थे। उन्होंने इस अपमान का बदला लेने का सोच लिया और उस शोरूम से वापस अपने होटल में आ गए। होटल में आने के बाद में वो दोबारा से अपनी राजा की वेशभूषा उन्होंने धारण करी और उस राजा की वेशभूषा में शोरूम जाने का फैसला कर लिया, जिसमें उन्होंने बहुत हीरे जवाहरात पहने, उनके साथ में बहुत सारे नौकरों का दस्ता था। जब उस शोरूम को ये पता चला कि भारत के अलवर के राजा जयसिंह इस शोरूम में आना चाह रहे हैं, तो आप उस शोरूम के बाहर एक रेड कारपेट बिछाया गया।
उनके सम्मान में पूरे शोरूम का जो स्टाफ था वो बाहर आकर सर झुकाकर खड़ा हो गया। जब राजा वहाँ पर पहुँचे तो सभी ने उनको सलाम किया, नमस्ते किया, सर झुकाकर उनको, उनका सम्मान किया। तो राजा जब शोरूम पहुंचा तो उस राजा जी ने उस शोरूम में खड़ी हुई सात Rolls Royce कारों का तत्काल प्रभाव से ऑर्डर दे दिया और ये भी कहा कि इन कारों को भारत के अलवर में पहुंचा दिया जाए, जिसके लिए उन्होंने एडिशनल जो एक्स्ट्रा पैसे थे वो भी पे कर दिए। जब कंपनी को अचानक से इतना बड़ा ऑर्डर मिल गया तो वो बहुत ज़्यादा कंपनी खुश हो गई। वो ये नहीं समझ पा रही थी कि आगे चलकर इन कारों का क्या होगा। जबकि राजा बड़े बुद्धिमान थे, उनके दिमाग में ये बराबर चल रहा था कि वो किस प्रकार से इन कारों से अपना प्रतिशोध लेंगे। इसके बाद में राजा ने कहा कि इन सभी कारों को अलवर में भेज दिया जाए और उस सेल्समैन को भी भेजा जाए जिसने उनका अपमान किया था। अब असली स्टोरी की शुरुआत होती है यहाँ से। जब ये सभी Rolls Royce कारें अलवर में पहुंची तो राजा ने अपने अपमान का बदला लेने के लिए क्या किया, एक ऑर्डर दे दिया, अपनी नगर पालिका से बोला कि इन कारों का इस्तेमाल सिर्फ और सिर्फ कचरा उठाने के लिए किया जाएगा। तो आप देख सकते हैं, जैसा कि आपको फोटो में भी दिख रहा होगा कि Rolls Royce कारों के आगे की तरफ में इस तरीके से झाड़ू बांध दिया गया जिससे कि रोड की सफाई होती थी और इसका इस्तेमाल कचड़े उठाने के लिए किया जाने लगा। जब सेल्समैन ने अपने Rolls Royce कारों की ये हालत देखी तो वो चौकन्ना रह गया, उसको समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या कर सकता है। इस तरीके से राजा ने अपने अपमान का बदला ले लिया। जब ये बात पूरी दुनिया में पहुंची, पूरी दुनिया में आग की तरह इस बा, ये बात बहुत कम समय में फैल गई। तो उस समय बताते हैं कि Rolls Royce कंपनी की जो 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 बिक्री थी वो 60% तक डाउन हो गई थी। 60% जब अचानक से इसकी बिक्री डाउन हो गई तो लोग इस कार पर हंसने लगे, लोग ऐसा जोक बनाने लगे, जो लोग भी इस कार को लेने जाते कि अरे ये तो वही कार है जिसमें भारत का एक राजा इस गाड़ी से झाड़ू लगवाता है, इसमें कूड़े उठाकर कूड़े बनवाता है। इसके बाद में Rolls Royce कंपनी के जो ऑनर थे उन्होंने एक पत्र लेकर जो राजा जी थे इनसे, अलवर के जो राजा थे इनसे माफ़ी मांगी और अपनी इस सेल्समैन की बदतमीजी के लिए उन्होंने खूब मतलब माफ़ी मांगी। जिसके बाद में राजा ने ये काम बंद कर दिया। इसके बदले में कंपनी ने उपहार स्वरूप सात नई Rolls Royce कारें जो हैं वो राजा जी को जय, राजा जयसिंह को उपहार स्वरूप भेंट करी। तो आप समझ सकते हैं कि भारत के लोग कितने स्वाभिमानी होते हैं, उनको अपमान बिल्कुल नहीं पसंद होता है। अपनी सम्मान के लिए वो कुछ भी कर सकते हैं, किसी भी हद तक जा सकते हैं। और पहले के समय में भारत के पास में बहुत पैसा था जिसको अंग्रेज़ लूट कर ले गए थे। आपको अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you for watching this awesome video.